स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Recombinant DNA Technology के बारे में। अगर हम बात करें कि Recombinant DNA Technology क्या है, तो इस टेक्नोलॉजी में रिकॉम्बिनेंट डीएनए तैयार किया जाता है। और रिकॉम्बिनेंट डीएनए क्या होता है, ये ऐसा डीएनए होता है जिसमें एक ऑर्गेनिज्म का जो डीएनए है उसके अंदर दूसरे ऑर्गेनिज्म का डीएनए जो है उसका कुछ पार्ट डाला जाता है और वो डीएनए कौन सा बन जाता है, वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन, बन जाता है। और ये टेक्नोलॉजी जो है Recombinant DNA Technology, इसमें ये एबिलिटी होती है कि हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए तैयार कर लेते हैं। अब अगर हम अपने सामने इस डायग्राम में देखें तो यहाँ पे ये हमें जो है एनिमल सेल दिखाया गया है और एनिमल सेल के अंदर भी उसका जो है डीएनए मौजूद होता है, यानी कि उसका वरासती मादा मौजूद होता है जो कि न्यूक्लियस के अंदर होता है। ये वाला जो सर्कुलर पार्ट है जहाँ पे ये कर्सर घूम रहा है ये इसका न्यूक्लियस है और इसके अंदर जो है इसका डीएनए मौजूद होता है। और दूसरी साइड पे यहाँ पे ये बैक्टीरियल सेल दिखाया गया है और बैक्टीरियल सेल के अंदर ये प्लाज्मिड मौजूद है। प्लाज्मिड जो है ये सर्कुलर एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल पार्ट होता है जो कि बैक्टीरिया के अंदर मौजूद होता है। अब होता क्या है कि यहाँ से हम जो है ये इस पार्ट को डीएनए का एक सेगमेंट जिसे जीन कहा जाता है उसको आइसोलेट कर लेते हैं। यहाँ पे ये जो जीन है ये सेगमेंट ऑफ डीएनए है। अब सेगमेंट ऑफ डीएनए को हमने निकाल लिया, यानी कि जीन को हमने अलग कर लिया, आइसोलेट कर लिया और यहाँ से हमने बैक्टीरिया का जो प्लाज्मिड था, बैक्टीरियल जो प्लाज्मिड है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये उसका सेक्शन जो है वो हमने कट कर लिया है। अब कट करने के बाद हमने जो है इन दोनों का ये जो डीएनए था जो अलग अलग हैं, दो मुख्तलिफ ऑर्गेनिजम्स के हैं, एक एनिमल सेल से ही लिया गया है और दूसरा जो है वो बैक्टीरियल सेल से लिया गया है। इन दोनों ऑर्गेनिजम्स का जो डीएनए है वो हमने यहाँ पे एक एंजाइम के जरिए, डीएनए लाइगेज के जरिए जोड़ दिया है। जब वो बाइंड हो जाता है तो तब जब ये बैक्टीरिया के अंदर चला जाता है डीएनए, तो ये हम कहते हैं कि ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए बन गया है। अब ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए की जो टेक्नोलॉजी थी ये सबसे पहले अगर हम बात करें कि कब यूज़ हुई थी और किसके अंदर यूज़ हुई थी, तो ये सबसे पहले 1970s में इस्तेमाल हुई थी। और 1970s में सबसे पहले ये किसके ऊपर अप्लाई हुई थी, ये अप्लाई हुई थी बैक्टीरिया के ऊपर। और यहाँ पे भी हम देख सकते हैं कि ये बैक्टीरिया के अंदर जो है रिकॉम्बिनेंट डीएनए मॉलिक्यूल बन रहा है। अब जब बैक्टीरिया के अंदर रिकॉम्बिनेंट डीएनए आ जाता है तो वो जो बैक्टीरिया होता है उसे हम कहते हैं कि ये रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया है और बैक्टीरिया का जो डीएनए है वो रिकॉम्बिनेंट डीएनए है। अब अगर हम इन सारी टेक्नोलॉजी में किस तरह से ये कौन कौन से स्टेप्स शामिल होते हैं अगर हम ये समझ लें कि कौन कौन से स्टेप्स हैं तो उनको हम वन बाय वन अपने सामने ले आते हैं। सबसे पहले रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया जो है बनाने के लिए हम क्या करते हैं कि जो हम बैक्टीरियल डीएनए है, यानी कि जो बैक्टीरियल डीएनए एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल पार्ट है सर्कुलर सा या प्लाज्मिड जिसे कहते हैं, ये जो यहाँ पे मौजूद है, इसको हम आइसोलेट कर लेते हैं, इसको हम रिमूव कर लेते हैं, यानी कि निकाल लेते हैं। यहाँ पे आप ये इस वाइट स्क्वायर के अंदर देख सकते हैं कि ये हमने बैक्टीरियल प्लाज्मिड जो है इसको अलग कर लिया है। अब हम क्या करते हैं कि जब हमने इसको अलग कर लिया है तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि हम रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स के जरिए इस बैक्टीरियल डीएनए को कट कर लेते हैं, यानी कि क्लीव कर लेते हैं। अब रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स क्या हैं? रिस्ट्रिक्शन एंजाइम्स की अगर हम बात करें कि क्या हैं, तो ये एक ऐसे एंजाइम्स हैं जिनके अंदर ये एबिलिटी होती है कि वो डीएनए को कुछ स्पेसिफिक साइट्स पे कट करते हैं।
अब स्पेसिफिक साइट से क्या मुराद है? हर एंजाइम जो है, हर रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जब हम देखेंगे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम पे वीडियो, तो उसमें हम देखेंगे कि हर रिस्ट्रिक्शन एंजाइम की एक ख़ास साइट होती है जहाँ पे वो कट करते हैं। क्योंकि वो एक ख़ास साइट पे कट करते हैं इसलिए हम कहते हैं स्पेसिफिक रिस्ट्रिक्शन एंजाइम। यहाँ पे हम जो है सिर्फ टेक्निक समझ रहे हैं, इसलिए हमने जनरल टर्मिनोलॉजी लिखी है कि रिस्ट्रिक्शन एंजाइम लिया और उससे हमने यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसको काट लिया, और जब हमने काट लिया है तो यहाँ पे इसके एंड्स प्रोड्यूस हो गए हैं। अब ये जो जगह यहाँ पे खाली है, अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पे हमने वो डीएनए लगाना है जिस जो हम इसके अंदर इंसर्ट करना चाहते हैं, और जो डीएनए हम सॉरी जो हम डीएनए का पार्ट इंसर्ट करना चाहते हैं, अगर हम उससे बात करें तो डीएनए का जो सेगमेंट होता है जो हम इंसर्ट करते हैं, सेगमेंट ऑफ डीएनए को कहा जाता है जीन। इसलिए यहाँ पे ये जो डायग्राम है इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है जीन ऑफ इंटरेस्ट। और जीन ऑफ इंटरेस्ट की अगर हम बात करें कि जीन कहाँ पे मौजूद होते हैं, तो जीन जो है वो मौजूद होते हैं क्रोमोसोम्स के ऊपर। और यहाँ पे ये आपको क्रोमोसोम्स नजर आ रहे हैं, इनकी ये वो लिविंग ऑर्गेनिज्म है जिससे हमने जीन ऑफ इंटरेस्ट लिया, ये क्रोमोसोम से, और इसके ऊपर ये जीन मौजूद थे। और यहाँ पे जो हमने इसके अंदर जो जीन है वो सेगमेंट ऑफ डीएनए है, और डीएनए इस क्रोमोसोम्स की कंपोजिशन में मौजूद है, और वहां से हमने इसका छोटा सा सेगमेंट लिया तो वो जीन बन गई और ये हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट बन गया। अब ये जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है इसको हम यहाँ पे डालना चाहते हैं। अब जब हमने इसको इसके अंदर डाला है तो फिर क्या होता है कि इसके अंदर इसके डलने के लिए यहाँ पे ये ज्वाइन हो सके उसके लिए ज़रूरी होता है एक और एंजाइम। अब अगर हम बात करें थर्ड स्टेप की, तो थर्ड स्टेप क्या था कि थर्ड स्टेप में हमने डीएनए जिस ऑर्गेनिज्म का हम डालना चाहते थे जीन ऑफ इंटरेस्ट उसका लिया और उसको भी हमने रिस्ट्रिक्शन एंजाइम से कट कर लिया, और कट करने के बाद वो जो हमारे पास जीन ऑफ इंटरेस्ट आ गया यानी कि डीएनए का जो पीस आ गया है उसको हमने एक और एंजाइम से उसके अंदर डाल दिया बैक्टीरियल प्लाज्मिड के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो है एक और एंजाइम हमने इस्तेमाल किया, और वो जो एंजाइम है उसका नाम क्या है, उसका नाम है डीएनए लाइगेज। डीएनए लाइगेज जो है वो क्या करता है, ये ज्वाइन करता है, यानी कि ये वाला जो डीएनए है और ये वाला जो डीएनए है, यहाँ पे कलर मुख्तलिफ इसलिए दिखाए गए हैं कि ये ग्रीन कलर जो है ये बैक्टीरियल प्लाज्मिड है और ये ब्लैक वाला जो है ये हमारा जीन ऑफ इंटरेस्ट है। अब ये दोनों जो है ये आपस में ज्वाइन कर लें, इसके लिए डीएनए लाइगेज एंजाइम इस्तेमाल किया गया है, और जब डीएनए लाइगेज जो है इन दोनों को ज्वाइन कर लेता है तो ये क्या बन जाता है, ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड बन जाता है। क्योंकि ये प्लाज्मिड है और प्लाज्मिड के अंदर जीन ऑफ इंटरेस्ट हमने डाला है दूसरे ऑर्गेनिज्म का, इसलिए हम कहेंगे कि ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड है। अब ये रिकॉम्बिनेंट प्लाज्मिड जो है जब ये बैक्टीरिया के अंदर चला जाता है तो उसके बाद क्या होता है, बैक्टीरिया जो है वो रिप्रोड्यूस करता है। रिप्रोड्यूस का हम अगर मीनिंग देखें कि क्या है तो रिप्रोड्यूस कहते हैं, रिप्रोड्यूस वर्ड है रिप्रोडक्शन थे, यानी कि रिप्रोडक्शन में क्या होता है कि बैक्टीरिया जो है वो डिवाइड होता है और अपना नंबर इंक्रीज करता है। अब बैक्टीरिया जब डिवाइड करता है तो बैक्टीरिया का अगर हम बात करें तो बैक्टीरिया हर 20 मिनट बाद डिवाइड होके एक से दो हो जाता है। अब 20 मिनट्स बाद क्या होगा कि ये बैक्टीरिया जो है जब रिप्रोड्यूस होगा तो इसके साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये नए बैक्टीरियल सेल जो है वो बन जाएंगे। अब जब नए बैक्टीरियल सेल बनेंगे तो जो हमने जीन ऑफ इंटरेस्ट डाला था, और ये जो जीन ऑफ इंटरेस्ट है यानी कि अगर हम इसे कहें कि ये फॉरेन जीन है, फॉरेन जीन इसलिए है क्योंकि ये इसके अंदर मौजूद नहीं थी बल्कि हमने बाहर से डाली है, तो ये फॉरेन जीन जो है ये फॉरेन डीएनए से आया है और फॉरेन डीएनए उस ऑर्गेनिज्म का है जहाँ से हमने इसको लिया है। तो जो बैक्टीरिया नए बनेंगे रिप्रोडक्शन के प्रोसेस के बाद उनके अंदर ये फॉरेन जीन्स मौजूद होंगी और जब फॉरेन जीन्स इनके अंदर मौजूद होंगी तो हम कहेंगे कि ये जो बैक्टीरिया नए बने हैं ये क्या है, ये रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया हैं। और ये रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया किस टेक्नोलॉजी के जरिए बने हैं, ये रिकॉम्बिनेंट बैक्टीरिया बने हैं Recombinant DNA Technology के जरिए। तो स्टूडेंट्स आज हमने पढ़ा है Recombinant DNA Technology के बारे में।